नमस्कार दोस्तों, मैं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग rate of change 7 and 14 plus उसके साथ साथ हम लोग simple moving average 20 and simple moving average 7 का इस्तेमाल करेंगे। इस वीडियो में मैं आप लोगों को Risk Free Trades के बारे में बताऊंगा, कैसे Risk Free Trades हम लोग यूज करते हैं, कैसे आप लोगों को पता चलेगा कि आपके अकाउंट में भी Risk Free Trades हैं, एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है, Risk Free Trade आपको किस तरीके से मदद करता है trading के टाइम, इसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो थोड़ा आ, अभी आप लोग देख लीजिए कि मेरे चार्ट पे फिलहाल Great Britain pound United States dollar का चार्ट है और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे टाइमिंग सेट करता हूँ तीन मिनट का। हम लोग चार्ट्स चूज करेंगे अपने हिसाब से। 80% एंड अबव का जो प्रॉफिटेबिलिटी रहेगा जिस चार्ट में, वही चार्ट हम लोग चूज करेंगे, वही एसेट पे हम लोग trading करेंगे। ठीक है, ये GBP USD, Euro USD उतना बेहतरीन नहीं है, साइडवेज मूवमेंट है, तो इसीलिए हम लोग इसको चेंज कर रहे हैं। चेंज करके हम लोग यहाँ पे दूसरा कुछ चार्ट्स पे trading करने का प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि सिंपल मूविंग एवरेज 7 जो है वो इंटरसेक्ट किया है सिंपल मूविंग एवरेज 20 को, और इंटरसेक्ट करके थोड़ा बहुत यहाँ पे पुल बैक हुआ है, थोड़ा बहुत यहाँ पे चार्ट पे दूसरा, दूसरे तरीके का एक मूवमेंट नजर आया है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको भी हम लोग स्किप करेंगे, दूसरा चार्ट्स देखेंगे, गोल्ड देखते हैं, गोल्ड में क्या चल रहा है अभी। गोल्ड अभी डाउनवर्ड मूवमेंट दिखा रहा है, rate of change 7, rate of change 14, दोनों यहाँ पे जीरो के नीचे बार्स या एरिया चार्ट फॉर्म होते हुए आप लोगों को दिख रहा है, और उसके साथ साथ जो सिंपल मूविंग एवरेज 7 है वो इंटरसेक्ट करके नीचे की तरफ जा रहा है। ठीक है, और यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं Risk Free Trades के बारे में। ये मेरा Risk Free Trade का एक अकाउंट है। कितना Risk Free Trades मैं ले सकता हूं ये आप लोग देख रहे हो। एक डॉलर का मेरे पास 13 Risk Free Trade है, पांच डॉलर का 27 है, ठीक है, ये पाँच डॉलर ऐड हो गया, इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ। ठीक है, कैंसिल कर देते हैं, फिर से चले जाते हैं, fail to send request, try again, फिर से चले जाते हैं। दस का 47 है, 20 का 40 है, 100 का 140 है। तो पहले मैं एक Risk Free Trade लेता हूं 100 डॉलर्स का, एक डाउनवर्ड मूवमेंट एक Trade. आप लोग मेरा जो अकाउंट बैलेंस है वो देख लीजिए, 2845.01 सेंट्स। ठीक है, तीन मिनट का टाइम फ्रेम मैंने चूज किया है। यहाँ पे क्या करेंगे, एक Trade मैंने ओपन किया और Trade ओपन करने से पहले आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा 410। अभी एक Risk Free Trade मैंने ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर चुका है, उसीलिए आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है 409। मेरा जो लाइव अकाउंट है वहां से 100 डॉलर डिडक्ट हुए हैं और यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा दूं कि Risk Free Trade यहाँ पे लिखा हुआ भी आप लोगों को दिख रहा है। ठीक है, तीन मिनट का टाइम फ्रेम है, 80% का profit रेट है, गोल्ड पे मैं Trade कर रहा हूं और Risk Free यहां पे दिखा रहा है। जब आपको ये दिखेगा कि मेरा जो प्रेडिक्शन है, मैंने यहाँ पे डाउनवर्ड Trade ओपन किया है, Trade जब अपवर्ड चला जाएगा तो यहाँ पे आपको रेड नहीं, यहाँ पे आपको रिटर्न दिख रहा है, जीरो लॉस। मतलब इसी का मतलब है यहाँ पे कि आपको Risk Free Trade मिला है, आपने Risk Free सौ डॉलर आपने निवेश किए हैं, उसमें आपने एक Risk Free Trade चूज किया है जिसका भी वैल्यू है सौ डॉलर। तो यहाँ पे आपको अगर खुदा ना खास्ते किसी भी टाइम पे अगर आपको लॉस होता है तो आपको यहाँ पे सौ डॉलर आपके अकाउंट में वापस आ जाएंगे। ये रहा Risk Free Trade का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल। ठीक है, Risk Free Trades के बारे में आप लोग और भी पढ़ सकते हैं। हेल्प पे चले जाइए। हेल्प पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एफएक्यूज मिलेंगे। एफएक्यूज पे आप जाइए। एफएक्यूज पे जाने के बाद आपको यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स मिलेंगे जहां पे आप Risk Free Trades के बारे में पढ़ सकते हो। ये लोड नहीं हो रहा है, तब तक हम लोग लोड होते होते दूसरा चार्ट्स देखते हैं। दूसरा चार्ट्स पे देखेंगे कि क्या हो रहा है। स्टेटसेस, स्टेटसेस पे अगर आप चले जाएंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे आर्टिकल्स मिलेंगे जो कि आप पढ़ सकते हो, जो कि आप देख सकते हो। ठीक है, स्टेटस अपग्रेड क्या है, कैसे आपको करना है।
ठीक है, ये सब के बारे में आपको पता चल जाएगा यहीं से। मैं आपको, आप लोगों को Risk Free Trade के बारे में दिखा दूं कि Risk Free Trades आप लोगों को कहाँ मिलेगा, इसके बारे में जानकारी। एजुकेशन पे चले जाते हैं। एजुकेशन पे हम्म, मेरे हिसाब से एजुकेशन पे होगा ये। देखते हैं, trading basics, forex guides, charts, oscillators, trend analysis, trade timing, risk free trade यहाँ पे मुझे नहीं मिल रहा है। लेट्स सी मोर, मोर पे चले जाएंगे। Transactions, insights, education, FAQ, assets, FAQs पे चले जाएंगे। तो यहाँ पे पहले Trade रिजल्ट देख लेते हैं कि Trade रिजल्ट मुझे क्या हुआ। यहाँ पे मुझे शायद से लॉस हुआ है, उसी लिए आप लोग देख रहे हो कि विथ लॉस जो मेरा सौ डॉलर का इन्वेस्टमेंट था, सौ डॉलर यहाँ पे आ गए हैं और मैं यहाँ पे सुरक्षित हूँ। मेरा सौ डॉलर का जो इन्वेस्टमेंट था वो इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे सुरक्षित है। रिपल पे चले जाएंगे, देखेंगे कि रिपल पे यहाँ पे क्या मूवमेंट्स है। रिपल पे भी उतना ज़्यादा कुछ मूवमेंट नहीं दिख रहा है। जेड कैश पे चले जाएंगे। जेड कैश पे अपवर्ड मूविंग चार्ट है जो कि मुझे अभी दिख रहा है। यहाँ पे अपवर्ड Trade मैंने एक लिया है तीन मिनट का जेड कैश के ऊपर हम लोग यूज कर रहे हैं। Rate of change seven, rate of change fourteen, simple moving average twenty and simple moving average seven. ठीक है, ये सब के बारे में हम लोग देख रहे हैं। साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे Risk Free Trades के बारे में देख लेंगे। पे आउट्स पे Risk Free है कि नहीं ये देखना ज़रूरी है। नहीं है, यहाँ पे नहीं है। देखते हैं दूसरा कहाँ पे मिलेगा ये risk free trades. Risk free trades FAQs पे क्या क्या है देखना ज़रूरी है। नहीं, एफएक्यूज तो अभी हम लोग देखे हैं। हेल्प, अपवर्ड Trade मैंने ओपन किया है जेड कैश पे, जो कि आप लोग देख रहे हो आप लोग के trading चार्ट पे। यहाँ पे क्या क्या अपडेट्स है, कैनेडियन डॉलर, माइक्रोसॉफ्ट का अपडेट्स है, यूरोजोन का कुछ अपडेट्स है, वीआईपी डिपार्टमेंट के साथ trading भी होगा, लाइव स्ट्रीमिंग होगा। ये भी अगर आप लोग चाहो तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन मेरा खोज है अभी Risk Free, लेकिन Risk Free मुझे मिल नहीं रहा है। trading प्लेटफॉर्म पे चले जाते हैं, trades, trading lines, services, Let's wait, let's wait, limits, how to calculate profit, immediately, trading history, खोज के तो निकालूंगा ही। पे आउट्स पे नहीं होगा, वेरिफिकेशन पे भी नहीं होना चाहिए, फिर भी देख लेते हैं, वेरिफिकेशन पे भी नहीं है। स्टेटसेस पे, ट्रेडर्स वाई, ओके, तो यहाँ पे Risk Free Trades अभी भी मुझे नहीं मिला, ढूंढ के भी नहीं मिला। पे आउट्स पे देखेंगे, पे आउट्स पे भी नहीं मिला। ठीक है, Risk Free Trades के बारे में मैं आप लोगों को अगला वीडियो में बताऊंगा, लेकिन अभी trading करते हैं। सौ डॉलर का मेरा इन्वेस्टमेंट है और यहाँ पे जो है जेड कैश यहाँ पे डाउनवर्ड मूवमेंट दिखा रहा है। मैं यहाँ पे टू हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर्स का Risk Free Trade ले रहा हूँ, एक मिनट का टाइम फ्रेम, और यहाँ पे मैंने Trade ओपन कर दिया है जेड कैश पे टू हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर्स का एक Trade मैंने ओपन किया है। इससे पहले जो तीन मिनट का जो मेरा Trade था वन हंड्रेड डॉलर्स का, वो मुझे लॉस हुआ है, लेकिन अभी जेड कैश पे मैं नज़र टिका के बैठा हुआ हूं और आप लोग देख रहे हो कि मेरा जो Risk Free अमाउंट है वो होके गिर के अभी चार सौ आठ पे पहुंच गया। यहाँ पे जो Trade मैं लिया हूं टू हंड्रेड फिफ्टी डॉलर्स का जेड कैश, वो एक मिनट का एक ड्रैगन Trade है। सडन डाउनवर्ड मूवमेंट है, तो डाउनवर्ड मूवमेंट को हम लोग कैप्चर कर सकते हैं। कैप्चर करने के मोटिव से ही मैं यहाँ पे Trade ओपन किया हूं और मैंने यहाँ पे Risk Free Trade लिया है, क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि जो ड्रैगन Trades होते हैं, ड्रैगन Trades बहुत ज़्यादा रिस्की होते हैं and every trader must be very very careful while executing dragon trades. और यहाँ पे मेरा जो Risk Free Trade था वो मुझे बचा लिया। किसी भी हालत पे मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत सेव हो चुका हूँ। मेरा जो इन्वेस्टमेंट था, इन्वेस्टमेंट अभी भी आप लोग बोल सकते हो कि इन्वेस्टमेंट मेरा बरकरार है, इन्वेस्टमेंट मेरा लॉस नहीं हुआ है। यहाँ पे थोड़ा देर वेट करेंगे, इंटरसेक्ट होने का वेट करेंगे, यहाँ पे इंटरसेक्ट हो जाए उसके बाद हम लोग यहाँ पे Trade ओपन कर सकते हैं। या तो हम लोग और एक काम कर सकते हैं, 1 minute, now let's wait and watch. यहाँ पे मैंने Trade ओपन किया है बिटकॉइन पे $250 का एक डाउनवर्ड Trade मैं ओपन किया हूँ। बिटकॉइन अभी डाउनवर्ड मूवमेंट बहुत बढ़िया दिखा रहा है, आप लोगों को दिख ही रहा है। और एक Risk Free Trade मैं ले सकता हूं यहाँ पे बिटकॉइन पे। वेट करेंगे, चार्ट जो है मूवमेंट बहुत तेज है, लेकिन आपको ये ध्यान में रखना है कि Risk Free जब आप ले रहे हो तो आपका एक एक Risk Free जो Trades है वो आपके खाते से कम हो रहा है। तो Risk Free भी आपको एक कैलकुलेशन के साथ लेना है। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि चार्ट जो है डाउनवर्ड मूवमेंट पे था, चार्ट बहुत बढ़िया मूवमेंट दिखा रहा था और अचानक यहाँ पे कुछ चेंजेस, डाउनवर्ड मूवमेंट से अचानक चार्ट जो है थोड़ा बहुत पुल बैक हो रहा है, लेकिन Risk Free Trade है। एक Risk Free Trade जो मेरे खाते में था वो ढाई सौ डॉलर के कम हुआ है। और यहाँ पे जो इससे पहले जो Trade मैंने लिया था ड्रैगन Trade, वो मुझे profit. Now let's wait and watch, देखेंगे कि यहाँ पे क्या होता है इस Trade में। इस Trade में 19 सेकंड्स का टाइम बचा हुआ है, 11 सेकंड्स का कैंडल स्टिक टाइम बचा हुआ है। चार्ट मूवमेंट बहुत अब्रप्ट मूवमेंट हो रहा है। नाउ देखेंगे कि यहाँ पे क्या होता है। $250 का मेरा Trade था, Risk Free Trade था, तो यहाँ पे भी मेरे हिसाब से मैं Risk Free Trade से थोड़ा बहुत फिर से बचा हूँ। $250 का मेरा जो Trade अमाउंट था वो मुझे वापस आया है। profit किया हूँ एक Trade पे। अभी जीबीपी यूएसडी, यूरो यूएसडी देखेंगे, साइडवेज मूवमेंट बोल सकते हैं। क्रिप्टोज पे जाएंगे फिर से, इथेरियम पे देखेंगे, इथेरियम पे क्या हो रहा है। इथेरियम पे डाउनवर्ड मूवमेंट था, लेकिन अभी इन्वेस्टमेंट को कम कर देते हैं। $25 का इन्वेस्टमेंट करते हैं, 3 मिनट का टाइम फ्रेम लेते हैं और डाउनवर्ड Trade मैंने एक लिया है इथेरियम पे। अभी ड्रैगन Trade का मैं प्रयास करूंगा। चार्ट डाउनवर्ड मूवमेंट दिखा रहा है, जो इंडिकेशंस हम लोग के पास है इंडिकेशंस डाउनवर्ड दिखा रहे हैं, लेकिन कुछ यहाँ पे चेंजेस मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, तो उसीलिए थोड़ा देर वेट करेंगे। और दूसरा चार्ट भी मैं देख लूँगा क्रिप्टो का। रिपल पे भी अपवर्ड ट्रेंड है, डैश पे भी अप डाउन, डैश पे डाउनवर्ड ट्रेंड हम लोगों को दिख रहा है। डैश पे मैंने एक Trade ओपन किया है, 80% profit rate, downward movement, एक मिनट का टाइम फ्रेम मैंने चूज किया है। और इथेरियम पे मेरा $25 का एक Trade, मैंने तीन मिनट का Trade लिया था। डैश पे आप लोग देख रहे हैं $250 का Trade, लेकिन यहाँ पे चार्ट जो है मूवमेंट उतना फेवर में नहीं है हम लोगों का। चाहें तो हम लोग Trade को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, Trade को छोड़ के हम लोग जा सकते हैं। डैश यहाँ पे अपवर्ड मूवमेंट दिखा रहा है। यहाँ पे मैंने एक Trade ओपन किया है डैश पे, Risk Free Trade अगेन, और वन मिनट का Trade मतलब ड्रैगन Trade आप लोग समझ ही रहे हो। और एक Trade मैं यहाँ पे डैश पे ओपन कर रहा हूँ। डैश पे दूसरा Trade मेरा ओपन हो चुका है $250 का। इंटरनेट मेरा थोड़ा गड़बड़ लग रहा है मुझे आज, क्योंकि Trade एग्जीक्यूट होने में टाइम लग रहा है। तो दोस्तों ये भी ध्यान रखना ज़रूरी है कि आपका इंटरनेट जो है, इंटरनेट बहुत स्टेबल हो, फ्लक्चुएट ना करे इंटरनेट। इंटरनेट फ्लक्चुएट जहाँ किया वहीं पे ट्रेडर अपना सारा कुछ लॉस कर बैठता है। और यहाँ पे जिनके पास सोचिए कि Risk Free Trade का खजाना ज़्यादा नहीं हो, Risk Free Trade आपको बहुत ज़्यादा मिलता है जब आपके पास वीआईपी अकाउंट हो, जब आपके पास एक्सपर्ट स्टेटस हो, जब आपका डेली का जो trading अमाउंट है, डेली का जो Trades है वो जब आपको आपका ज़्यादा हो, तब आपको बहुत ज़्यादा Risk Free Trade का आपका जो खजाना है वो धीरे-धीरे बढ़ते रहता है। जैसे कि मेरा, आप लोग जानते ही हो कि बहुत सारे Trades मैं करता हूँ, दो सेशन डेली लेता हूँ, उसके बाद वीडियोस में भी Trades करता हूँ। तो यहाँ पे Risk Free Trade तो मैंने लिया था। टोटल आप लोगों को मैं दिखा दूं कि कितना Trades मैंने आज ले लिए Risk Free, जहां पे मुझे लॉसेस हुए और प्रॉफिट्स भी हुए। और मेरा जो अनुमान है कि मैं यहाँ पे अच्छा profit पे हूँ, जो मैंने Risk Free Trades लिए थे, Risk Free लास्ट दो Trade मुझे बहुत बढ़िया profit दिया है। तो दोस्तों यही है Risk Free Trade का एक बहुत बड़ा फायदा।
आप लोग भी Risk Free Trade आप लोगों को भी मिल सकता है। You guys can watch और learn about it in statuses. More पे जाइए, मोर पे जाके स्टेटसेस पे जाइए, आपको तरह तरह के जो स्टेटस हैं Olymp Trade के वो आप लोगों को दिख जाएंगे और आप लोग भी एक्सपर्ट trading अकाउंट चुन सकते हैं। अगर आप लोग बिगिनर हो तो बिगिनर्स लेवल से भी आप लोग स्टार्ट कर सकते हो, एक्सपर्ट लेवल से भी स्टार्ट कर सकते हो। And you guys will also get couple of risk free trades. Risk free trades हमेशा बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है, ये मैं मानता हूँ। एंड तो this is the end of today's trading session where we used simple moving average 20, simple moving average 7, rate of change 7, 14, using a lot of risk-free trades. We risked some amounts, but those amounts came back and we made some profits as well. So guys, if you want to join my Telegram free signal trading group, then please do join my open group Sikho Trading. Link आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। And if you still do not have a trading account, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पहला लिंक है उससे रजिस्टर कीजिए। And if you guys have any questions, description box के एकदम नीचे जाइए, मेरा टेलीग्राम आईडी आप लोगों को मिलेगा एट Roy अंडरस्कोर Soumyo, वहाँ पे डायरेक्ट लिख सकते हैं and I will give you guys the instructions about how to start and so on. तो आज के लिए इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।